हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. saroj chahar और आज का मेरा टॉपिक है ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन एक प्रकार का बिहेवियर है और इसका मतलब होता है किसी भी तरफ से स्टिमुलस अगर मिल रहा है, यानी उद्दीपन अगर मिल रहा है, तो उस उद्दीपन के अनुसार जीव जंतु जो मूवमेंट करते हैं वो कहलाता है ओरिएंटेशन, यानी movement according to the stimulus या movement because of the stimulus. Stimulus के कारण होने वाला जो मूवमेंट है वो मूवमेंट क्या कहलाता है? ओरिएंटेशन। इसे हम मोटे रूप से दो टाइप्स में कैटेगराइज कर सकते हैं, काइनेसिस एंड Taxis. पूरी बॉडी का जो मूवमेंट हो रहा है उसे हम दो भागों में बांट सकते हैं, काइनेसिस एंड Taxis. एग्जाम में जो प्रश्न आता है या तो ओरिएंटेशन के ऊपर पूरा प्रश्न आ सकता है, बड़ा प्रश्न, या काइनेसिस और Taxis में डिफरेंस आ सकता है, या केवल काइनेसिस और उसके टाइप्स, या केवल Taxis और उसके टाइप्स, और उसमें भी केवल जो टाइप्स हैं वो भी अलग से दे सकते हैं, जैसे ऑर्थोकाइनेसिस दे दिया केवल, या क्लिनोकाइनेसिस दे दिया केवल। इसी तरह से Taxis के अंदर मीनोटैक्सिस दे दिया मान लो, या कीमोटैक्सिस दे दिया। तो छोटे प्रश्नों में किसी भी एक टॉपिक को दे सकते हैं और बड़े प्रश्नों में ओरिएंटेशन पर पूरे पर या Taxis के ऊपर पूरा कमेंट करो, ठीक है, या छोटे में Taxis और काइनेसिस में डिफरेंस। तो हम यहाँ शुरुआत करते हैं। ओरिएंटेशन का मतलब क्या होता है? Movement according to the stimulus, यानी उद्दीपन के परिणाम स्वरूप जीव जो गति करता है, मूवमेंट करता है, वो कहलाता है ओरिएंटेशन। और इसे दो टाइप्स में बांटा जा सकता है, काइनेसिस एंड Taxis. पहले हम लेते हैं काइनेसिस के बारे में। ये सबसे सिंपलेस्ट प्रकार का मूवमेंट होता है, सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ ओरिएंटेशन। इसमें जंतु की प्रतिक्रिया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है उद्दीपन की तीव्रता के, यानी उद्दीपन की जितनी इंटेंसिटी होगी उसके अनुसार जो है जंतु की प्रतिक्रिया होगी। तो यहाँ किस पर डिपेंड कर रहा है? Intensity of stimulus is directly proportional to, uh, directly proportional to the movement, यानी जितना इंटेंसिटी ज़्यादा होगी मूवमेंट उतना अधिक होगा, इंटेंसिटी अगर कम होगी तो मूवमेंट भी कम होगा। तो यहाँ पर जो है ये इंटेंसिटी पर डिपेंड कर रहा है, किस चीज़ पर डिपेंड नहीं कर रहा है। यहाँ उद्दीपन की स्थानिकता से मुक्त, यानी किस डायरेक्शन से उद्दीपन आ रहा है उसका कोई मतलब नहीं है, डायरेक्शन से आ रहा है उद्दीपन उससे कोई मतलब नहीं है, इंटेंसिटी कितनी है उद्दीपन की वो मेन चीज़ है। तो हम कह सकते हैं काइनेसिस जो है ये नॉन डायरेक्शनल मूवमेंट है। क्या है ये? नॉन डायरेक्शनल मूवमेंट, यानी किस दिशा से उद्दीपन आ रहा है उसका प्रभाव नहीं पड़ रहा है, बल्कि इंटेंसिटी कितनी है उस उद्दीपन की उसका प्रभाव पड़ रहा है।
और इसके परिणाम स्वरूप दो जो है प्रकार की प्रतिक्रिया करता है जीव, या तो जंतु की गति में परिवर्तन होगा या उसके मुड़ने की दर में परिवर्तन होगा। यानी जिस गति से वो ऑलरेडी चल रहा है, मूवमेंट कर रहा है या रेस्ट में है, तो अगर इंटेंसिटी ऑफ स्टिमुलस बढ़ेगी तो उसकी गति भी बढ़ेगी, या अगर इंटेंसिटी ऑफ स्टिमुलस बढ़ेगी तो उसके मुड़ने की दर, यानी उसके मुड़ने की दर प्रभावित होगी। ठीक है, तो इसमें दो प्रकार से प्रभावित होगा उद्दीपन के फलस्वरूप, या तो जंतु की गति में परिवर्तन होगा या उसके मुड़ने की दर प्रभावित होगी। और इसी दो टाइप के आधार पर इसे, इसे दो तरह के आधार पर इसे दो टाइप में बांटा गया है, ऑर्थोकाइनेसिस एंड क्लिनोकाइनेसिस। साथ साथ में हम कंपेयर कर लेते हैं Taxis. जैसे अभी यहाँ बताया कि काइनेसिस में उद्दीपन की तीव्रता के परिणाम स्वरूप जो है मूवमेंट हो रहा है, है ना, और उद्दीपन की डायरेक्शन से इस पर प्रभाव नहीं पड़ रहा है। लेकिन Taxis में क्या होता है, उद्दीपन किस डायरेक्शन से आ रहा है, ये डायरेक्शनल मूवमेंट कहलाता है। यानी उद्दीपन जिस डायरेक्शन से आ रहा है उसका प्रभाव पड़ रहा है। ठीक है, तो यहाँ मेन क्या है, काइनेसिस नॉन डायरेक्शनल मूवमेंट है, यानी किस डायरेक्शन से आ रहा है उद्दीपन उसका प्रभाव नहीं है इतना जितना किसका है, इंटेंसिटी का है। जबकि Taxis में क्या है, जिस डायरेक्शन से स्टिमुलस आ रहा है वो महत्वपूर्ण है यहाँ पर। तो यहाँ हम कंपेयर पहले साथ में ही कर लेते हैं। ये हम लेते हैं Taxis, ये डायरेक्शनल मूवमेंट है। यहाँ मूवमेंट उद्दीपन की दिशा के अनुरूप होता है, अर्थात उद्दीपन की स्थानिकता इसमें अत्यंत महत्वपूर्ण है। उद्दीपन किस स्थान से आ रहा है that is more important, और उसी के अनुसार जो जीव है या तो उस उद्दीपन की तरफ जाएगा या उस उद्दीपन से परे जाएगा या उस उद्दीपन के अनुसार एक विशेष एंगल या विशेष कोण बनाते हुए गति करता है। किसी खास दिशा में अपने देह को विन्यास कर स्रोत की ओर जाएगा अथवा उसके विपरीत दिशा में जाएगा अथवा उससे एक निश्चित कोण पर गति कर रहा है। यानी यहाँ पर मेन क्या हुआ, ये डायरेक्शनल मूवमेंट है, इसमें उद्दीपन की स्थानिकता अत्यंत महत्वपूर्ण है Taxis में। जबकि काइनेसिस में क्या है, स्थानिकता महत्वपूर्ण नहीं है। यहाँ मेन चीज क्या है, तीव्रता। तीव्रता वो स्थानिक, उद्दीपन के स्थानिकता से मुक्त है। उद्दीपन की तीव्रता कितनी है ये मेन चीज है काइनेसिस में। तो ये तो हो गया इन दोनों का डिफरेंस। अब हम लेते हैं ऑर्थोकाइनेसिस एंड क्लिनोकाइनेसिस। ऑर्थोकाइनेसिस जैसे भी मैंने बताया, ऑर्थोकाइनेसिस मतलब गति में परिवर्तन आ रहा है। According to the stimulus intensity कितनी ज़्यादा है उसके अनुसार गति भी ज़्यादा होगी। तो गति में परिवर्तन, तीव्रता को क्या कहेंगे? उद्दीपन की तीव्रता के साथ जंतु की गति में तीव्रता, उद्दीपन की तीव्रता के साथ जंतु की गति में तीव्रता को कहेंगे ऑर्थोकाइनेसिस। तो हम इसे सिंपल शब्दों में लिख सकते हैं, intensity of stimulus is directly proportional to speed. जितना इंटेंसिटी बढ़ाएंगे उतना गति भी बढ़ेगी। इंटेंसिटी ऑफ स्टिमुलस कम है तो गति भी कम होगी। और इसका एक एग्जाम्पल हमने यहाँ ले रखा है, पेट्रोमाइजोन का जो लार्वा होता है, एमोसिएट लार्वा। एमोसिएट लार्वा बिलकारी जीव है जो पानी में रहता है, तो पानी के आधार वाले भाग पर या गीली जो रेत है उस रेत में बिल बनाकर रहता है। इसका हेड वाला साइड बिल की तरफ होता है और पीछे वाला पार्ट, टेल वाला पार्ट जो है वो ऊपर की तरफ होता है। जैसे ही लाइट की इंटेंसिटी में वृद्धि होती है ये एकदम तेज गति से तैरने लगता है, यानी इंटेंसिटी बढ़ी लाइट की, लाइट क्या है यहाँ पर स्टिमुलस है, तो इंटेंसिटी बढ़ी तो इसकी गति भी बढ़ जाती है। और इसका शीर्ष भाग नीचे की तरफ ही रहेगा ताकि पुनः जो है ये अपने आप को बिल में प्रवेश करा सके और प्रकाश से दूरी बना सके। तो यहाँ इंटेंसिटी ऑफ लाइट जो है वो किसको प्रभावित कर रही है, इसके मूवमेंट को प्रभावित कर रही है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल है इसका वुडलाइस। वुडलाइस जो है ये मॉइस्ट प्लेस पर एकत्रित होना पसंद करती हैं, जहाँ पर नमी वाला भाग होगा वहाँ ये इकट्ठे रहना पसंद करती हैं। तो जब इनकी फेवरेबल जगह है तो वहाँ पर ये जो है धीरे-धीरे वहाँ पर गति करेंगी, क्योंकि ज़्यादा समय तक वो उसी जगह पर बने रहना चाहती हैं। लेकिन यदि यहाँ पर ही इंटेंसिटी ऑफ लाइट इंक्रीज़ कर दी जाए, या हम लाइट को छोड़ दें या ड्राइनेस हम मान लें मेन, क्योंकि यहाँ क्या है, नमी को पसंद कर रहे हैं, तो ड्राइनेस अगर बढ़ा दी जाए वहाँ की, तो ये क्या करेंगे, इनकी गति इंक्रीज़ हो जाएगी, वहाँ मूवमेंट करेंगे और ये कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी कौन सी जगह पर जाया जाए जो जगह नम वाली है। और नमी वाली जगह पर आने के बाद में अब क्या है, यहाँ ड्राइनेस की इंटेंसिटी कम है नमी वाली जगह पर, तो वहाँ इनकी गति भी धीमी होगी क्योंकि वो जगह इनके लिए फेवरेबल है। तो यहाँ पर जो स्टिमुलस है वो क्या है, ड्राइनेस, ठीक है। जितना ज़्यादा ड्राइनेस अगर होगी उतना ज़्यादा वो गति करेंगे और कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी कौन सी जगह पर पहुंचा जाए, मॉइस्ट प्लेस पर पहुंचा जाए। और मॉइस्ट प्लेस पर आने के बाद में उनकी गति धीमी हो जाती है because that place is favourable for them, ठीक है। तो दो एग्जाम्पल हमने लिए यहाँ पर ऑर्थोकाइनेसिस के, यानी intensity of stimulus is directly proportional to speed, उद्दीपन की तीव्रता के साथ जंतु की गति में तीव्रता होती है। अब हम लेते हैं दूसरा क्लीनोकाइनेसिस। क्लीनोकाइनेसिस, क्लीनो का मतलब ही होता है बेंडिंग यानी मुड़ना।
तो क्लिनोकाइनेसिस का मतलब क्या है? बाह्य उद्दीपन के अनुसार जंतु के घूमने की या मुड़ने की दर प्रभावित होती है। घूमने की या मुड़ने की दर प्रभावित होती है। तो ये भी क्या हुआ? Intensity of stimulus is directly proportional to change in rotation, कि घूमने की दर या मुड़ने की दर जो है वो उतनी ही प्रभावित होगी। यहाँ एग्जाम्पल लिए हैं दो, एक तो लिया है प्लेनेरिया का, दूसरा लिया है प्रोटोजोआ का। प्लेनेरिया जो है वो अंधेरे भागों में रहना पसंद करता है, तो अंधेरा है तब तक तो वो जो है एकदम से मुड़ने वाली चीज़ नहीं करेगा, लेकिन जैसे ही मंद प्रकाश में इसको रखा जाए तो एकदम से ये घूम जाता है। और जैसे जैसे प्रकाश के वेग को बढ़ाया जाए तो इसके घूमने की दर भी उसी के अनुसार बढ़ती जाती है। तो इसकी जो घूमने की दर है वो किससे प्रभावित हो रही है? इंटेंसिटी ऑफ लाइट पर। अगर अंधेरा है तो इसकी घूमने की दर नहीं है, आराम से रह रहा है वहाँ पर। जैसे ही मंद प्रकाश किया, इंटेंसिटी कम है लाइट की, वो डालते हैं तो एकदम से ये घूम जाता है। और जैसे जैसे इंटेंसिटी का वेग बढ़ाते जाएंगे इसके घूमने की दर भी उसी के अनुसार बढ़ती जाएगी। दूसरा एग्जाम्पल हम लेते हैं प्रोटोजोआ का। प्रोटोजोआ में पैरामीशियम जो है, जैसे यहाँ पर दिखाया गया है, नॉर्मली ये कॉर्क स्क्रू मूवमेंट करता है। ये युगलिना है, युगलिना जो है कॉर्क स्क्रू मूवमेंट करता है, सामान्य कॉर्क स्क्रू प्रकार की गति करता है, किंतु दिशा या किंतु दिशा या अनुकूल स्थान पर गति आ, की दिशा में चलते हुए रैंडम या अनियमित विचलन करते हैं। लेकिन यदि फेवरेबल कंडीशन होगी, अनुकूल या इच्छित वातावरण होगा, वहाँ ये अधिक समय पर रहना पसंद करेंगे, तो वहाँ पर इनकी गति कैसी हो जाती है? अनियमित हो जाती है या रैंडम हो जाती है, क्योंकि यहाँ वो फेवरेबल कंडीशन में है, इनके अनुसार या इच्छित वातावरण है। जैसे ही इस वातावरण में परिवर्तन किया जाए जो इनके अनुकूल नहीं हो, तो इनकी रेट ऑफ रोटेशन या रेट ऑफ मूवमेंट भी क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। जैसे यहाँ दो डायग्राम दिए हैं, पहले डायग्राम में ये नॉर्मल मूवमेंट कर रहा है, ये ज़्यादा समय तक यहाँ पर रहना चाह रहा है, है ना। ये सेकंड डायग्राम में क्या है, ये जैसे ही जो है इसमें अनफेवरेबल कंडीशन का कोई स्टिमुलस देते हैं तो तुरंत ये जो है ये वहाँ से इसकी रेट ऑफ रोटेशन बढ़ जाएगी और वहाँ से उस परिस्थिति से ये एकदम से गति करता हुआ एकदम से जो है इसकी रोटेशन बढ़ेगी, ठीक है। फिर हम लेते हैं यहाँ पर, इसी को शॉर्ट में दे रखा है ऑर्थोकाइनेसिस, यानी intensity of stimulus is directly proportional to the speed, और clinokinesis intensity of stimulus is directly proportional to the डायरेक्शन या रेट ऑफ रोटेशन, या डायरेक्शन के बजाय हम क्या लिखेंगे, रेट ऑफ रोटेशन, मुड़ने की दर अथवा अर्थात दिशा में परिवर्तन की दर भी जो है ये उद्दीपन की तीव्रता के साथ में बढ़ेगी। तो ये हमें एग्जाम्पल के साथ इसको याद करना है। अब हम लेते हैं Taxis. जैसे हमने बताया Taxis के अंदर उद्दीपन की दिशा के अनुरूप होता है, डायरेक्शनल मूवमेंट है ये। यहाँ उद्दीपन की स्थानिकता यानी कौन से स्थान से उद्दीपन आ रहा है वो यहाँ महत्वपूर्ण है, और उसके अनुसार जीव उस स्रोत के जहाँ से उद्दीपन आ रहा है या तो उसकी तरफ मूवमेंट करेगा तो वो हो जाएगा टुवर्ड्स स्टिमुलस, या उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में यानी अवे फ्रॉम स्टिमुलस, या जो है जहाँ से स्टिमुलस आ रहा है उससे किसी निश्चित कोण पर गति करता है यानी make any particular angle with stimulus. तो इसके अनुसार Taxis के जो टाइप्स हैं, positive taxis, negative taxis. Positive taxis यानी कि अगर जंतु उद्दीपन के स्रोत की ओर गति कर रहा है तो ये कहलाएगा पॉजिटिव Taxis. नेगेटिव Taxis यानी जंतु का उद्दीपन के स्रोत से विपरीत दिशा में यदि गति कर रहा है तो कहलाएगा नेगेटिव, गमन कर रहा है तो कहलाएगा नेगेटिव Taxis. जियो Taxis, जियो मतलब पृथ्वी की तरफ, पृथ्वी के केंद्र की तरफ, तो जंतु का पृथ्वी के केंद्र की ओर गमन कहलाएगा पॉजिटिव जियो Taxis. और पृथ्वी का के, और जंतु का पृथ्वी के केंद्र से विपरीत दिशा में गमन कहलाएगा नियो जियो नेगेटिव जियो Taxis. ठीक है, इसी के आधार पर जो स्टिमुलस किस प्रकार के हैं वो हम इसमें नाम दे सकते हैं। जैसे यहाँ पर है उद्दीपन, यदि जल उद्दीपन के रूप में काम में आ रहा है तो उसके अनुसार जीव गति कर रहा है तो हाइड्रोटैक्सिस। यदि यहाँ स्टिमुलस क्या है, टेम्परेचर है और उसके अनुसार जंतु गति कर रहा है तो थर्मोटैक्सिस। फोटोटैक्सिस यानी यदि उद्दीपन के रूप में प्रकाश है और उसके अनुसार जीव गति कर रहा है। थीमोटैक्सिस यानी यदि स्पर्श के अनुसार जीव गति कर रहा है तो गमन कर रहा है तो थिग्मोटैक्सिस। कीमो यानी केमिकल के प्रति प्रतिक्रिया, गैल्वेनो यानी विद्युत आवेग, विद्युत आवेग के अनुसार यदि प्रतिक्रिया हो रही है तो गैल्वेनो। जियोटैक्सिस अभी आपको बताया जैसे गुरुत्वाकर्षण के प्रति प्रक्रिया। रियोटैक्सिस यानी जल धारा की दिशा के प्रति प्रतिक्रिया। कुछ जीव होते हैं जो जल धारा की तरफ जाते हैं और कुछ जीव होते हैं जो जल धारा से विपरीत डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। इसी तरह से जियो मैग्नेट मैग्नेटेक्सिस यानी भूचुंबकीय प्रकाश की तरफ गति करना या उसके परे गति करना। तो इसमें से कोई भी छोटा, जैसे रियोटैक्सिस पूछ लें तो रियोटैक्सिस मतलब जल धारा की दिशा के अनुसार करना। जैसे गैल्वेनोटैक्सिस पूछ लें या थिग्मोटैक्सिस पूछ लें, तो कोई भी प्रश्न यहाँ से छोटे छोटे प्रश्न इसमें से बन सकते हैं। तो Taxis हम ध्यान रखें, Taxis मतलब क्या होता है, यहाँ पर उद्दीपन कौन सी डायरेक्शन से आ रहा है उसके अनुसार गमन हो रहा है, towards the stimulus, away from the stimulus और making a particular angle with the stimulus. ठीक है, तो इस चीज को क्या कहेंगे, Taxis कहेंगे। तो यहाँ पर अब हम लेते हैं, यहाँ तक हमने लिया पॉजिटिव नेगेटिव जियोटैक्सिस। अब आता है क्लीनोटैक्सिस। जैसे हमने बताया था क्लीनोकाइनेसिस, क्लीनो मतलब बैंडिंग, तो क्लीनो मतलब बैंडिंग, ठीक है। तो क्लीनोटैक्सिस मतलब अब यहाँ दो दिशाओं से यदि उद्दीपन आ रहा है, दो डायरेक्शन से उद्दीपन आ रहा है, तो इसके वेग की तुलना जंतु अपने शरीर के दोनों ओर स्थित ग्राही अंगों को, तो अब ज़्यादातर जो एनिमल्स होते हैं उनमें बायलेटरल सिमेट्री पाई जाती है, तो उसमें जो ग्राही अंग हैं यानी जो सेंसरी ऑर्गन्स हैं वो दोनों जो है प्रॉपर उसमें अरेंज है। तो ग्राही अंगों को पहले एक दिशा में जहाँ स्टिमुलस आ रहा है उस तरफ, फिर दूसरी दिशा में लेकर के जाता है। उसके बाद जंतु एक के बाद एक, एक के बाद एक दो लगातार उद्दीपनों के आवेग की तुलना करता है, क्योंकि दो डायरेक्शन से उद्दीपन आ रहा है, मान लो यहाँ से भी उद्दीपन आ रहा है, यहाँ से भी उद्दीपन आ रहा है, तो जंतु क्या करेगा, एक बार जो उसके फोटोसेंसिटिव वाले पार्ट हैं तो इस डायरेक्शन में मूव करेगा, फिर इस डायरेक्शन में मूव करेगा, और मूव करने के बाद में उनका कंपेयर करेगा। उसके बाद स्वयं को इस प्रकार से विन्यासित करता है, करके गति करता है कि देह के दोनों तरफ उद्दीपन का वेग बराबर हो सके। उस पहले तो कंपेयर किया उसने अपने जो सेंसरी ऑर्गन्स हैं उन वाले पार्ट को एक बार एक डायरेक्शन में मूव करके, दूसरी बार दूसरी डायरेक्शन में, जो दोनों डायरेक्शन से उद्दीपन आ रहा है उस तरफ मूव करके, उसके बाद वो इस प्रकार विन्यासित करता है कि देह के दोनों ओर उद्दीपन का वेग क्या हो सके, बराबर हो सके। तो इसको कहते हैं क्लीनोकाइनेसिस। इसका हम एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पर सामान्य मक्खी के जो मैगोट होते हैं उनके अंदर इस प्रकार का क्लीनोटेक्सिस जो है वो देखा जाता है। मैगोट का जो सिर वाला भाग है उस सिर वाले भाग में प्रकाशग्राही अंग है, फोटोसेंसिटिव पार्ट है। जैसे ये मैगोट बना दिया तो इसके यहाँ सिर वाले भाग में फोटोसेंसिटिव पार्ट है ये। तो एक बार यदि इस प्रकाश के स्रोत को जंतु के नीचे की ओर से दिया जाए, यहाँ पर ये नीचे की साइड से जो है लाइट दी जा रही है, ठीक है, तो यह अपने सिर को निरंतर दाएं व बाएं, एक बार ये इस साइड में मूव करेगा, फिर इस साइड में मूव करेगा, फिर इस साइड में मूव करेगा, तो दाएं व बाएं मूव करके फिर बैलेंस करता है, अपनी पूरी बॉडी को मूव करता है निरंतर दाएं व बाएं, अर्थात एक दूसरे की ओर घूमता है। और उसके बाद में जो है इसके रेंगने की दिशा, आ, उसके बाद में जो है ये इस तरह से विन्यासित करता है कि दोनों तरफ का जो वेग है वो इस पर बराबर आ सके, ये दोनों ओर के उद्दीपन का वेग बराबर हो सके, ठीक है। तो ये तो हो गया यदि प्रकाश का स्रोत जंतु के नीचे से आ रहा है।
यदि जंतु को बाईं ओर से उद्दीप्त किया जाए, बाईं ओर से उद्दीप्त किया जाए, यानी केवल कहाँ से करें, यहाँ से, बाईं साइड से, बाईं साइड से उद्दीपन आ रहा है, ठीक है, तो उस समय क्या करेगा ये, रेंगने की दिशा इसकी दाईं ओर अधिकाधिक होगी, ठीक है। तो पहले तो ये मूवमेंट करेगा दोनों साइड में, उसके बाद में ये इस तरह से एक बैलेंस बनाएगा कि दोनों तरफ का जो उद्दीपन है उसका वेग जो है वो बराबर हो सके, तो ये दाईं तरफ अधिकाधिक रेंगेगा। तो हमें ये डायग्राम इसमें बनाना है, या इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, the achievement of orientation by alternate lateral movement of part और ऑल the body, या तो बॉडी का पार्ट मूव करके बैलेंस बना रहा है पहले, या पूरी बॉडी को मूव कर रहा है। There appear to occur comparison of intensities of stimulus, तो जो दो तरफ से स्टिमुलस आ रहा है उनको कंपेयर करने की कोशिश कर रहा है पहले, और उसके बाद में जो है ये अपने आप को इस तरह से बैलेंस करता है कि दोनों तरफ के उद्दीपन का वेग क्या हो सके, इस पर बराबर हो सके, ठीक है। तो ये मैगोट का एग्जाम्पल हम यहाँ लेंगे। अब हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं ट्रोपोकाइनेसिस। ट्रोपोकाइनेसिस में क्या है, जंतु समानांतर उद्दीपन की तुलना एक साथ करता है, यानी दो डायरेक्शन से यदि उद्दीपन आ रहा है, यहाँ से भी उद्दीपन आ रहा है, यहाँ से भी उद्दीपन आ रहा है, तो जंतु जो है दोनों की तुलना एक साथ करता है, उसके बाद में इसमें संतुलन प्राप्त करने के बाद ही प्रतिक्रिया करता है। यहाँ पर क्या था, वो पहले ही अल्टरनेट मूवमेंट उसने शुरू कर दिया था, या अल्टरनेट मूवमेंट इस तरफ इस तरफ इस तरफ इस तरफ मूवमेंट करने के बाद फिर वो ओरिएंटेशन करके और बैलेंस बना रहा है, है ना। लेकिन यहाँ क्या करता है, वो पहले ही जो है समानांतर उद्दीपनों की तुलना एक साथ कर लेगा, उसके बाद संतुलन प्राप्त करके ही प्रतिक्रिया करता है। तो यहाँ पर जो है उसकी जो बायलेटरल समिति के जो ग्राही अंग हैं उनके विन्यास के ऊपर, यानी उनके अरेंजमेंट, द्विपार्श्व समिति के जो ग्राही अंग हैं उनके विन्यास पर निर्भर करता है यह मूवमेंट। और इसके अंदर बाह्य उद्दीपन का तो प्रभाव पड़ ही रहा है, लेकिन अंगों की आंतरिक दशा भी जंतु की अभिविन्यास को क्या करती है, प्रभावित करती है। तो ये कहलाता है ट्रोपोकाइनेसिस। इसका बहुत सिंपल एग्जाम्पल है light dorsal light reaction on Argulus species. Argulus प्रजाति की जो मछली है वो अपना जो डोर्सल साइड है यानी पृष्ठ सतह है वो प्रकाश की तरफ रख के तैरती है, ठीक है। तो ये इसका कॉमन नेचर है। तो जिस तरफ प्रकाश बढ़ा देंगे, तीव्रता बढ़ेगी, तो ये उस तरफ ही अपना डोर्सल साइड जो है ये कर लेगी। जैसे एक्वेरियम में रखा हुआ है तो जहाँ से लाइट आ रही है, जहाँ से लाइट आ रही है, जैसे इस साइड से लाइट आ रही है तो ये अपना डोर्सल साइड लाइट की तरफ कर लेगी। तो दो तरफ से यदि आ रही है तो उसमें बैलेंस बना करके अपनी डोर्सल साइड जो है किस तरफ कर लेगी, ये जो लाइट आ रही है उस साइड में इसका डोर्सल साइड होगा। यदि प्रकाश का स्रोत अधर सतह से दिया जाए यानी वेंट्रल साइड से दें तो तुरंत अपनी पृष्ठ सतह को इस दिशा की तरफ विन्यासित कर लेती है।
यदि इन, लेकिन जैसे अभी बताया इसमें इंटरनल जो आंतरिक दशा, जंतु के अंगों की आंतरिक दशा, जंतु के अंगों की आंतरिक दशा भी प्रभावित कर रही है। तो यदि इसका एक आंख, यदि इसकी एक आंख नष्ट कर दी जाए तो यह लगातार चक्राकार और सर्पिलाकार क्रम में गति करती हुई दिखाई देती है। यानी इसका जो मूवमेंट है वो उससे ये अपनी बॉडी का बैलेंस नहीं बना पा रही है और डोर्सल साइड को किस तरफ नहीं कर पा रही है ये, जिस साइड से लाइट यानी स्टिमुलस आ रहा है। तो ये कैसे प्रभावित हुआ? क्योंकि इसकी एक आंख नक को नष्ट कर देंगे तो अंदर का जो बायलेटरल सिमेट्री वाला जो आंतरिक कंडीशन है वो प्रभावित हो गई, जिससे जो है इसका ये मूवमेंट सही तरह से नहीं हुआ और ये चक्राकार और सर्पिलाकार क्रम में गति करती हुई दिखाई देती है। तो इससे निष्कर्ष निकलता है कि देह के संतुलन के लिए दोनों नेत्रों का होना आवश्यक है। Both eyes are necessary for body balance and for proper taxis. ठीक है, अब हम लेते हैं टीलोटेक्सस। टीलोटेक्सस में भी क्या है, यदि जंतु के प्रति उद्दीपन के दो भिन्न स्रोत एक साथ सक्रिय कर दिए जाएं, हम यहाँ एग्जाम्पल लेते हैं जैसे हर्मिट क्रैब है और यहाँ ये समान दूरी के ऊपर इससे जो है प्रकाश यानी स्टिमुलस जो है वो आ, प्रकाश स्टिमुलस की तरह कार्य कर रहा है, पर एक तरफ के लाइट की इंटेंसिटी कम है और दूसरी तरफ के लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा है, तो ये यहाँ कंपेयर नहीं करेगा, ये यहाँ कोई कंपेयर नहीं करेगा, ये सीधा किसको चूज़ करेगा, ज़्यादा इंटेंसिटी वाले पार्ट को चूज़ करेगा। तो इसमें भी बायलेटरल सिमेट्री है, दोनों तरफ आंखें हैं, लेकिन इसमें ये कौन सी डायरेक्शन में मूवमेंट करेगा, जिस डायरेक्शन में क्या है इंटेंसिटी ऑफ स्टिमुलस ज़्यादा है। तो यहाँ देखो, यहाँ तो एक बार लाइन जा रही है, पर यहाँ पर क्या है ज़्यादा बार। ठीक है, तो यहाँ पर ये कोई कंपेयर नहीं कर रहा है, सीधा क्या कर रहा है, एक स्रोत को तो ये नेग्लेक्ट कर रहा है, सोर्स ऑफ जो स्टिमुलस मिल रहा है, और जो अधिक वाला जो है सोर्स इंटेंसिटी ऑफ स्टिमुलस ज़्यादा है उसकी तरफ मूवमेंट करेगा। यदि जंतु के प्रति उद्दीपन के दो विभिन्न स्रोत एक साथ सक्रिय कर दिए जाएं तो कभी मध्यस्थ स्थान ग्रहण नहीं करेगा। एक स्रोत को प्रभाव सदैव अवरोधित कर दिया जाता है। जैसे हर्मिट क्रैब दो समानांतर प्रकाश स्रोत, एक मंद प्रकाश की तरफ आ रहा है और दूसरा तीव्र प्रकाश वाले स्थान से आ रहा है, दूरी बराबर है दोनों की, तो एक साथ उद्दीप्त किया जाए तो यह सिर्फ एक ही स्रोत की तरफ यानी जिस तरफ तीव्र प्रकाश है उसकी तरफ आकर्षित होगा और उसी की तरफ गमन करेगा, बैलेंस करने की कोशिश नहीं करेगा। जैसे यहाँ ट्रोपो में तो क्या किया था इसने, जो जिस तरफ से दो तरफ से समानांतर उद्दीपन आ रहे हैं तो उस उनका ये संतुलन प्राप्त करेगा, उसके बाद मूवमेंट करेगा। ठीक है, और इसी तरह से यहाँ पर ये क्या कर रहा था, दो तरफ से उद्दीपन अगर आ रहा है तो पहले ये मूवमेंट करेगा दोनों साइड में और उस प्रकार से इस तरह से बॉडी को बैलेंस करेगा कि उद्दीपन का वेग बराबर हो सके। लेकिन यहाँ जो है टीलोटैक्सिस में क्या कर रहा है, दो साइड से उद्दीपन आ रहे हैं, समानांतर दूरी पर है, तो कोई बीच में बैलेंस वैलेंस करने की कोशिश नहीं करता है। जिस तरफ तीव्र उद्दीपन आ रहा है उस तरफ अपना मूवमेंट करता है, कम उद्दीपन वाले की तरफ गति नहीं करता है। अब आता है मीनोटैक्सिस। मीनोटैक्सिस यानी जंतु उद्दीपन की दिशा से एक निश्चित कोण बना करके अभिविन्यासित हो, होता है, तो इसको कहते हैं मीनोटैक्सिस। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है जैसे बिल में वापस लौट रही चींटियों का मार्ग सूर्य की दिशा के अनुरूप नियंत्रित किया जाता है। या हनी बी भी जो होती हैं वो भी अपना मार्ग किस तरह से निर्धारित करती हैं, जो सन की जो रेडिएशंस आ रही हैं तो उससे एक पर्टिकुलर एंगल बनाते हुए वो मूवमेंट करती हैं। तो इस मूवमेंट को क्या कहते हैं, मीनोटैक्सिस, यानी उद्दीपन की दिशा जहाँ से आ रहा है उद्दीपन उससे एक निश्चित कोण बनाते हुए अभिविन्यासित होती हैं। तो चींटियों का मार्ग सूर्य की दिशा के अनुरूप नियंत्रित किया जाता है, सूर्य की दिशा के अनुरूप नियंत्रित किया जाता है। यदि शीशे की सहायता से प्रकाश के किरणों की दिशा में परिवर्तित किया जाए तो चींटियां भी उसके अनुरूप अपने पथ को क्या कर देती हैं, बदल देती हैं। तो यहाँ मीनोटैक्सिस मतलब उद्दीपन की दिशा से एक निश्चित कोण बनाते हुए जंतु अभिविन्यासित होता है, तो इसको कहते हैं मीनोटैक्सिस। जैसे यहाँ चींटियों का एग्जाम्पल बताया और हनी बी का एग्जाम्पल है, ठीक है, मीनोटैक्सिस। अब हम लेते हैं नीमोटैक्सिस। नीमोटैक्सिस में क्या होता है, it is based on the, it is based on the memory, स्मृति, ठीक है। तो इसे क्या कहेंगे, जंतु जब विन्यासित उद्दीपन से प्रेरित हुए बिना, यानी कोई भी उद्दीपन मिल रहा है उससे इनको मतलब नहीं है, ये अपनी मेमोरी के आधार पर मूवमेंट करते हैं, मेमोरी के आधार पर मूवमेंट करते हैं। यानी जब जंतु विन्यासित उद्दीपन के प्रेरित हुए बिना, कॉन्फ़िगरेशनल स्टिमुलस के बिना अभिविन्यासित करते हैं, तो इसको कहते हैं स्मृति अनुचलन, यानी अपनी मेमोरी के आधार पर करते हैं। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल है हंटिंग वास्प। ये हंटिंग वास्प जब अपने घोंसले, जब अपने जो इनका हाइव है, छत्ता है, उससे जब ये बाहर निकलते हैं तो उसके बाद ये लैंडमार्क्स का प्रयोग करते हैं, यानी देखते हैं कि हम छत्ते में से बाहर जा रहे हैं तो लैंडमार्क्स यानी चिन्हों को अपने मेमोरी में याद रखते हैं, ताकि वो वापस आते टाइम पर उन चिन्हों के अनुसार ही अपने जो घर है इनका, हाइव जो है, छत्ता है, वहाँ तक पहुँच पाते हैं। यानी यहाँ स्टिमुलस के अनुसार इनमें कोई भी अभिविन्यास नहीं हो रहा है। It depends on the memory, जो ये निकलते टाइम पर लैंडमार्क्स को अपने दिमाग में बिठा करके चलते हैं, उसके अनुसार ही ये जो है मूवमेंट करते हैं। तो इसको कहेंगे मीनोटैक्सिस, नीमोटैक्सिस। क्या कहेंगे इसको, नीमोटैक्सिस। ये मीनोटैक्सिस।
और नीमोटैक्सिस। एग्जाम टाइम पर थोड़ा ध्यान रखना है, अगर हिंदी में आता है स्मृति अनुचलन तो बहुत आसान है, लेकिन अगर इंग्लिश में आता है तो इसको आपको ध्यान रखना है। मीनोटेक्सिस का मतलब क्या है, जो जंतु है वो स्टिमुलस से एक पर्टिकुलर एंगल बनाते हुए मूवमेंट कर रहा है, और इसके एग्जाम्पल हैं चींटियों का मूवमेंट और हनी बी का मूवमेंट। जबकि नीमोटैक्सिस में क्या है, ये इससे प्रेरित ही नहीं हो रहा स्टिमुलस से, ये अपने मेमोरी के अनुसार ही मूवमेंट कर रहे हैं, ठीक है। हंटिंग वास्प का एग्जाम्पल है। फोटोटैक्सिस यानी टुवर्ड्स द लाइट, जैसे युगलिना का एग्जाम्पल है। युगलिना जो है ये प्लांट्स और एनिमल्स के बीच की कड़ी माना जाता है, इसमें क्लोरोप्लास्ट होता है, तो अगर इसको लाइट मिलेगी तो ये लाइट की तरफ गति करेगा, तो क्या है टुवर्ड्स लाइट, इसको कहेंगे फोटोटैक्सिस। और अवे फ्रॉम लाइट यानी लाइट से दूर जाना, तो जैसे हनी फ्लाई, जैसे हाउस फ्लाई का लार्वा है तो ये प्रकाश से दूर की तरफ यानी अंधेरे की तरफ मूवमेंट करेगा, तो इसको क्या कहेंगे, नेगेटिव फोटोटैक्सिस। इसी तरह से कीमोटैक्सिस टुवर्ड्स द केमिकल, जैसे फिरोमोन्स हैं, तो फिरोमोन्स क्या है, chemicals which are secreted by animals to attract their opposite sex या कोई सूचना देने के लिए, है ना। तो इसमें क्या है, एक जाति के जो जंतु होते हैं वो जो केमिकल रिलीज कर रहे हैं उसके अनुसार दूसरा जो एनिमल है उसके अनुसार उनके तरफ अट्रैक्ट होने का आएगा, तो towards chemical, away from stimulus, away from chemicals. जैसे हम मॉस्किटो रिपेलेंट लगा रहे हैं तो मॉस्किटो रिपेलेंट ही इसलिए लगा रहे हैं कि मॉस्किटो उससे दूर जाए, है ना, वहाँ पर ना आए। तो ये है कीमोटैक्सिस। नेगेटिव कीमोटैक्सिस का एग्जाम्पल हो गया मॉस्किटो रिपेलेंट, और पॉजिटिव का क्या हो गया, फिरोमोन्स की तरफ, है ना। ये हमने पहले बता ही दिया नेगेटिव एंड पॉजिटिव ओरिएंटेशन का। ये केमिक, ये स्टिमुलस के अनुसार इनके नाम है। हाइड्रो अगर स्टिमुलस पानी है तो, थर्मो अगर स्टिमुलस टेम्परेचर है तो थर्मो शब्द आ जाएगा। अगर स्टिमुलस लाइट है यानी प्रकाश है तो फोटो। अगर स्पर्श यानी स्पर्श के प्रति प्रतिक्रिया थिग्मो, केमिकल के प्रति क्रिया कीमो, गैल्वेनो विद्युत आवेग के प्रति, जियो गुरुत्वाकर्षण के प्रति, रियो जलधारा के अनुसार और जियो मैग्नेटो यानी चू भूचुंबकीय प्रकाश के अनुसार। तो इस तरह से हमने ये टॉपिक किया और ओरिएंटेशन, जिसमें आएंगे काइनेसिस एंड Taxis. ओरिएंटेशन के टाइप है ऑर्थोकाइनेसिस, क्लिनोकाइनेसिस, और Taxis के टाइप है, Taxis के टाइप है यहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव के अलावा यहाँ जियो Taxis है, क्लिनोटैक्सिस है, ट्रोफोटैक्सिस है, मीनोटैक्सिस है, टीलोटैक्सिस है, नीमोटैक्सिस है, ठीक है। बाकी ये केमिकल के अनुसार हैं। तो इस तरह से ये टॉपिक कंप्लीट होता है ओरिएंटेशन का। Thank you.